और जो व्यक्ति जितना ज्यादा विचारों को आने जाने से रोखेगा, उस व्यक्ति के अंदर उतना ही धीरे बोलने का मन होगा। वो देखेगा जरूर, परंतो क्या देख़ रहा है उसको कुछ दिखाई नहीं देगा। उस सुनेगा जरूर पर क्या सुन रहा है उसका ज्यादा दिमाग में प्रभाव नहीं पड़ेगा ऐसा करके आपके मन को इन तमाम चित्रों से बाहरी इंफरमेशन से अपने मनों को खाली करने का है ना मन बनाना है और उसको आदेश देना है कि भाई साब जरा हमको तकलीफ म दो थोड़ा बाहर चलके रहो अंदर अभी हो गया अभी तक तो बहुत हो गया अब हमने आने देंगे आपके इस तरीके से आपको एकांति स्थान चाहिए ठीक है जब सुरुआत में ऐसा लगेगा पर धीरे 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 इसके बाद है होगा ये कि आप अपने आपको आदतन इसको इस दिमाग को ले आएंगे तब फिर कहीं भी बैट करके थोड़े मिनिट के लिए गाड़ी चिल रही है पंखा चल रहा है गर में आ रही है पसीना आ रहा है नहीं आ रहा है कोई जा रहा है आपको जब प्रैक्टिस हो जाएगी तब आप आँख बंद करने के साथ साथ खुली खुली आँख में भी थोड़े मिनिट के लिए गायव हो जाईएगा इसलिए जब कभी में हुआ यात्रा करते हैं तो विंडो सीट ले जाते थे साम को पांच बजे नो बजे तक वहीं बैठे रहे थे ढलते सूरज के बाद आसमान के पीछे क्या होगा कौन रहता होगा वहां कैसा होगा वो दुनिया संसार ऐसा करके हम अपनी कलपनाओं को अंदर आने से रोक रहे हैं इसलिए दूर दूर तक की चीजों को द जो जितनी जो चीजें आपको जितनी विजिवल होंगी वैसा ही आपके दिमाग के अंदर उसकी प्रतीमा छोड़ेंगे उसका चित्र बनाएंगे इसलिए मैं पसंद करता हूँ मेरा अपना आइडिया है कि दूर उची जगह में बैट जाएए दूर तक देखिएगा ओ इतरह दूर जो पहाड़ है उसकी फोटो नहीं बनती है आस्मान की और ताकते रहे हैं चितिच को देखिए जहां जमीन और आस्मान टकरा गया है समुद्र के किनारे सबसी अच्छी उपलब्द जगह होती है यहां कोई शोर गोल नहीं है आप बैट जाएए और दूर तक देखते रहेगा जो जितना दूर देखेगा उसके दिमाग में चित्र उतने ही कम बनेंगे ऐसा करके विचारों के साथ ट्रीटमेंट किया जाता है फिर आपको धीर धीर आप से आप कम बोलने का मन होने लगेगा धीर धीर आप जो है बहुत स्लो बोलने लगेंगे क्योंकि आपकी जो दिमाग की जो इंद्रियां हैं वो इंफर्मेशन देने में जल्दबाजी नहीं करेंगे जो जल्दी जल्दी हवड़दा बड़दा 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 खुछ भी बोलते रहता है अनाप सनाप बोलते रहता है ना वो इसका मतलब उसका दिमाग उतना ही ज्यादा तेज चलता है जिसका दिमाग जितना ज्यादा तेज चलता उसका इंजन जल्दी खरा जल्दी गरम हो जाते हैं तो पिस्टन शुलू जल खराब हो जाते हैं तो गैरेज में खड़ी हो जाती हो गाड़ी अंकल जी मेरे लिए दुवा करो टेंशन में हो क्योंकि राट दिन पिष्टन चल चकड़ दीजल भी खतम होगा और पिष्टन सुलू भी खस जाएंगे फिर एवरेज कम देने लगेगी गाड़ी फिर एक दिन बंद हो जाएगे डिप्रेशन समझे में आगे बात कुछ समझ रहे नहीं समझ रहे इलाज आपके पास है बाइबिल में सला दी गई है ऐसा करना है जीव को और आत्मा को अलग करो और गाठ गाठ और गूदे गूदे की information को कैद करो जिसी कि आप अपने मन को शांत बनाई रख सको इसलिए हम अपने खेत में जो बंगला बना रहे हैं उसमें वो सारी सुविधाएं हैं जहां दूर दूर तक अपने विचारों को इस संसार से अलग करने का उपाय किया जाए हालिलुया सो इस तरीके से आपने एक उचित स्थान का चुनाव करना है और उस चुनाव के साथ अपना समय थोड़ा थोड़ा करके अदा घंटा बैट लिए फिर भी आएंगे विचार आते जाएंगे आते जाएंगे आप इरिटेट मत हो उनको आने दो आरह भी चार आने दो ए बाबा क्यों परिशान करता जहन यार बाबा बैया तो मर क्या करता पर क्यों इदिए नहीं क्यों मोटर साइकल दिख रही है मेरे को मेरे दोस्त वो उदर मुंब aí मैं क्या कम है तुम्हारा बताएए जाओ ना ये दिमाग में क्यों परिशान कर रहे हूं ऐसे बोलो उसको जाएगा हो irritate मत हो नहीं तो ध्यान खतम हो जाएगा silently बोलना फिर आ गए तो क्यों परिशान ठीक है क्योंकि वहीं तो peace है न भाई समझ रहे हैं बात stop them इसको silently gently बोलो अब हम बोलते बोलते लगभग अपने दिमाग में शून होते चले जा रहे हैं अब बात करने की तमन्ना खतम हो रहे है ऐसा लगता है कि अब बस खो जाओ समझ रहे हैं बात यह है हमारे मन की सांती की आने का तरीका such a way we can unlock the door so the peace may come inside in your mind and the heart ठीक है फिर आपको कोई गाली भी बखेगा ना ना नदे ठीक है ने तुत्ते जी देट्या बोला इदर पर इदर पर शिर्के पानी की उपस पानी चलागे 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 that means you are so upset right यहां पर 99 प्रतिसत जो गलतियां हैं वो करने की टेंडेंसी खतम हो जाएगी hallelujah जब आपका मन खाली हो जाए तब कहना हे पावित्र आत्मा यह चेर एमटी है आप आ सकते हैं come in अब मेरे खाली बिल्कुल ब्लैंक पेपर हो गया है प्रभू एक तरफ कल बहुत गुदा था आज मैंने पेपर को ब्लैंक कर दिया हूँ अब अपनी बात मेरे अंदर डाली है